प्रजापती दक्ष के यग्य में देवी सती के योग अगनी में भश्म होने के बाद उनके आत्मदाह के बाद दक्ष के सैनिकों और रुद्र गणों के वीच गमासान युद्ध चल गया वह युद्ध भी बहुत लंबे समय तक चला रुद्र गणों ने दक्ष की सेना को पराजित ही कर दिया था लेकिन महर्शी भीगू ने फिर से अपने मंत्र शक्ती का प्रयोग करके हजारों की सेना फिर से रुद्र गणों के समक्ष खड़ी कर दी फिर वो उससे युद्ध करने में उलज गया उनको पराजित करने के बाद पुना हजार लाखों की सेना महर्शी भीगू ने अपने मंत्र शक्ती से उत्पन्न कर दी अब रुद्र गणों के समक्ष ये समस्या था काफे रुद्र गण भी घायल हो रहे थे और मृत्यू को भी प्राप्त हो रहे थे ये दिपी शिव की कृपा है उनके उपर इसलिए वो हमेशा हर वस्था में रुद्र गण के पद पर रहेंगे अब हुआ क्या कि रुद्र गणों ने विचार किया कि अब प्रजापती दक्ष का क्या करना है क्या नहीं यह हमारे अधिकार छेत्र के बाहर है हमारा दै तो बनता है हमारा कर्तव बनता है कि एक बार हम जाकर कैलाश पर स्वेम भगवान भोले नाथ को इस सारी घटना की सूचना अवश्य दे दे और ऐसा विचार करकर नंदी आदी रुद्र गण दक्ष के सैनिकों से लड़ना छोड़ उस समय कैलाश परवत पर चले गए विलाप करते हुए रोते हुए आखों से अशुधारा को अविरल बहाते हुए नंदी कैलाश पर पहुँचे जैसे ही इस प्रकार से करंदन करते हुए नंदी आदी रुद्र गणों को भगवान शिव ने देखा शिव भी व्याकुल होकर पूछ पड़े कि नंदी क्या हुआ तुम्हे कौन सा दुख तुम तो निरंदर आत्मा आत्मा नंद में लीन रहने वाले हो फिर तुम क्यों इतने दुखी नजर आ रहे हो ऐसा क्यों विवहार कर रहे हो सारी घटना मुझे कैसुनाओ नंदी शिव के चर्णों में जाकर गिर जाते हैं और भगवान शिव के चर्णों में गिर कर बहुत रोते हैं अपने आसुओं से शिव के चर्णों का प्रक्षालन कर देते हैं भगवान शिव बार बार नंदी के भुजाओं को पकड़ कर उठाते हैं और पूछते हैं नंदी बत तुम इतना विलाप क्यों कर रहे हो, इतना करंदन क्यों कर रहे हो, एक बालक की भाती, इतना रोय जा रहे हो, बताओ, सारी घटना बताओ कि क्या हुआ, नंदिश्वर, नंदिश्वर रोते रोते सारी घटना क्या सुनाते हैं, कि हे महादेव, हे महादेव, हमारी माता, दे भांगनी देवी सती अब इस संसार में नहीं रही प्रजापती दक्ष के यग्य सभा में यग्य कुंड के पास देवी ने आत्म दाह कर लिया स्वेम को योग अगनी में भश्म कर लिया भगबन स्वेम को योग अगनी में भश्म कर लिया देवी आपका अपमान सहन ना कर पा और इस कारण से ऐसी ऐसी घटना घटी है प्रभू। प्रजापती दक्ष ने उन्हें भरी सभा में बहुत अपमानित किया। बहुत भला बुरा कहा आपका भी घोर अपमान किया। आपका अपमान देवी सहन न करपाई भगवन और आत्म दाह कर लिया। हमें मिर्तु दंड दे, है कैलाश पती हमें मिर्तु दंड दे आपने हमें कहा था कि जाओ सती के अंग संग रहना उनकी रक्षा करना उनकी अंग रक्षछ क बनकर जाओ लेकिन हम उनकी रक्षा करने में विफल हुए हम असफल हुए इसलिए हे महादेव हमें मृत्यु दंड प्रदान करे भगवन मृत्यु दंड प्रदान करे हम इसी योग्य हैं हम धोर पापी हैं हम भी इस घटना के कारण हैं जिम्मेदार हैं इसलिए हमें मृत्यु दंड मिलने चाहिए, मृत्यु दंड मिलने चाहिए, नंदिश्वर ऐसा कहकर, भोले नात की चर्नों में लोट गए, अपने अश्व धारा से शिव के चर्नों का प्रक्षारन कर दिया, इतने अश्व बहाय, शिव भगवान भोले नात विचार करने लगे, कि आखिर नंदि ये कैसी घटना सुना रहा है, यदपी शिव अंतर यामी है, सब जानते हैं परंतु फिर भी, आधार चाहिए, कोई भी कारे करने का, कोई भी निर्णे लेने का, जब तक भगतों का आधार, अस्थापित नहीं होता, तब तक भगवान कृपा नहीं करते हैं, फिर क्या हुआ, भगवान शिव ने मन ही मन, नारज जी का आवान किया, और नारज जी का आवान करकर, देवरिशी नारज से पुछा कि, हे नारज, हे देवरिशी नारज, तुम तीनों लोकों की घटना जानते हो, और भली भाती जानते हो, इसलिए मुझे, मुझे एक बात बताओ, कि क्या, नंदिश्वर ने जो खबर मुझे सुनाई, जो समाचार मुझे दिया है, क्या वो सही है, क्या वो सत्य है, क्या ऐसी घटना घटी है, देवरिशी नारज को समझते हुए देर नहीं लगा, कि आखिर नंदिश्वर ने कौन सी कथा, भगवान शिव को सुनाई होगी, वो भली भारती समझ गय, कि अवश्य ही, प्रजापती दक्ष के यग्ग में, कुछ और कहने का प्रश्ण ही नहीं उठता, भगवान शिव ने फिर से पूछा, देवरिशी चुप क्यों हो, देवरिशी नारज मुझे बताओ, क्या यह घटना सत्य है, कि प्रजापती दक्ष के यग्ग में, सती ने आत्म दाह कर लिया, क्या यह सत्य है नंदिश, नारज मुझे बता दो, उत्तर दे दो, देवरिशी नारज भी कुछ कहना पाए, कहना पाए, हां में सर हिलाते हुए, उनके भी आँखों से अश्टुधारा फूट परी, वो भी रो पड़े और भागवान की चर्णों में गिर गगे और बोल पड़े, फफखते फफखते रो रो कर कह पड़े कि हां प्रभू, हां प्रभू यह सत्य है, सत्य है प्रभू सत्य है, देवी का बहुत अपमान हुआ उस सभा के भीतर, और विशेश रूप से आपको अपमानित किया प्रजापती दक्ष ने और इस अपमान को देवी सहन ना कर पाई और उन्होंने निर्णे ले लिया कि वो इसी यग सभा में अपने देह का त्याक कर लेंगी और देवी ने आत्म दाह किया योग अगनी में स्वेम के देह को हम माता को खो चुके हैं इस प्रकार से विलाप करने लगे भगवान शिव ने जैसे ही देव रिशी नारत के मुकारबिंद से श्रवन किया कि सती ने आत्म दाह कर लिया है यग्य में प्रजापती दक्ष के यग्य में आत्म दाह कर लिया है भगवान शिव ने देखते दे ते विराट रूप धारन कर लिया इतना विशाल रूट की इतना भयावा रूप कि जो भी उसको देखता भयावीत हो जाता शिव ने अपने मस्तक से एक जटा निकाली और जटा को चटान पे देमारी चटान से टकलाते ही वो जटा दो भाग में बट गई एक भाग से सहसर भ भद्रकाली प्रगट हुई दस भुजाओं को धारन करने वाली योगनी शाकनी डाकनी समेत भद्रकाली का प्रदुर्भा हुआ और एक से विर्भद्र का प्रदुर्भा हुआ विर्भद्र की भुजाएं फड़क रही थी जंगाएं फड़क रही थी विर्भद्र ने महा देवादी देव महादेव है कैलाशपती है विश्वनात मेरी भुजाएं फड़क रही है मेरी जंगाएं भी फड़क रही है मेरी इक्षा हो रही है कि मैं इस संपुर्ण संसार का विनाश कर दू इस पृत्वी को अपने भुजाओं से मसल के रख दू सब कुछ नश्ट कर भगवन कृपा करें मेरा ऐसा मन क्यूं हो रहा है आपने मुझे क्यूं जन्म दिया है आदी देव है आदी देव आपने मुझे क्यूं जन्म दिया है मेरा उद्देश्य बताएं है महादेव मेरा उद्देश्य बताएं कि किस उद्देश्य की पूर्ती है तू आपने मु वान शिव ने अपनी चटाएं बिखेर लो नित्र लाल और विराट रूप धारन करकर शिव ने विद्र वीरभद्र से कहा कि वीरभद्र जाओ जाओ और प्रजापती दक्ष का वध कर दो और जब तक प्रजापती दक्ष का वध ना हो तुम्हारा प्रले रुकना नहीं चाही जाओ प्रले मचाओ देवी से कहा कि जाओ भद्र काली तुम भी विरभद्र के पीछे जाओ उनका सहयोग करो और प्रले मचाओ जब तक चाहो तब तक प्रले मचाओ कोई भी तुम्हारे मार्ग में आये चाहे देवता हो, मनश्य हो, नर हो, नारी हो, पशु हो, यक्च हो, गंदर हो, कोई बचना नहीं चाहिए जो जो उस यग्य सभा में था, उसका बचाओ नहीं होना चाहिए जाओ, जाकर प्रले मचा दो और देखते देखते वीर भद्र जैसे जैसे भूमी पर अपना पगर रखते वैसे वैसे भू कमपित हो जाता, ये पृत्वी बार बार कमपित हो जाती प्रले मच गया चारो तरफ, देखते देखते प्रलेंकारी घटनाएं शुरू हो गई भुकम्प आने शुरू हो गए, बाड़ आने शुरू हो गए, बिजलियां गिरने शुरू हो गई और माता भद्र काली इस प्रकार से प्रले मचाती हुई आगे बढ़ जाती है वीर भद्र जब पहुँच जाते हैं दक्ष की नगरी में दक्ष की सेना के समच्च पहुँच कर दक्ष की सेना के साथ गमासान युद्ध प्रारंब हो जाता है देखते देखते अपनी हजार भुजाओं के प्रहार से देखते देखते वीर भद्र प्रजापती दक्ष के हजार सैनिकों का एक ही वार में वद्ध कर देते हैं मंत्र शक्ति से भृगू फिर से सैनिकों को जनम तो देते हैं लेकिन एक ही वार में वीरभद्र उन सब का वध कर देते हैं। अब देखते हैं कि भृगू अब कुछ भी नहीं हो सकता। भ्रिगु को पकड़ कर भ्रिगु की दाड़ी खीच कर और बाल खीच कर उन्हें मुंडित कर देते हैं और भ्रिगु का वद्ध कर देते हैं जैसी भ्रिगु का वद्ध हो जाता है अब प्रजापती दक्ष अकेला पड़ जाता है प्रजापती दक्ष सोचता है कि अब मैं क रहा जाओं मैं कहा भागूं तो प्रजापती दक्ष भगवान विश्णू की शरन में भागता है प्रजापती दक्ष को एक समय भगवान विश्णू ने कहा था कि मैं एक समय तेरे पक्ष में युद्ध करूँगा और उस समय विश्णू के पास जाकर भगवान विश्णू के पास जाकर प्रभू से कहता है यह प्रभू आप मेरी रक्षा करें रक्षस्व माम प्रभू रक्षस्व माम रक्षस्व माम प्रभू रक्षस्व माम भगवान विश्णू के पास जाकर भगवान श्री विश्णू से कहता है कि आप मेरी रक्षा करें भगवन आप मेरी रक्षा करें आप ने वचन दिया था कि आप मेरे प्राणों की रक्षा करेंगे आप मेरे लिए युद्ध करेंगे भगवान अविश्णू ने कहा भगवान विश्णु ने कहा कि प्रजापती दक्ष अपने शवदों का प्रयोग सम्हाल के करो मैंने क्या वचन दिया था मैंने कभी ये वचन नहीं दिया कि मैं तुम्हाई रक्षा करूगा मैंने मातर इतना बचन दिया था कि मैं तुम्हारे पक्ष में युद्ध करूँगा और मैं वो अवश्य करूँगा क्योंकि मैंने बचन दिया था इसलिए आज महादेव के दूत महादेव के पुत्र वीर भद्र स्वे में युद्ध कर रहे हैं उसे में शिव स्वरूप ही है मैं अवश्य उद्ध करूँगा लेकिन प्रजापती दक्ष तुमने जो भूल की है जो तुमने गुलतियां की है वो भी अक्षम में है उसे छमा नहीं किया जा सकता है प्रजापती दक्ष तुमने शिव द्रोह किया है क्यों? क्योंकि तुम्हें शिव और विष्णु में भेद दिखाई देता है तुम मेरा सम्मान करते हो शिव का अपमान करते हो जबकि सत्य ये है कि हर और हरी में कोई भेद नहीं है और जिसने भी भेद किया उसका सर्वनाश हुआ इसलिए है प्रजापती दक्ष पहुँच गए प्रजापती दक्ष के पक्ष में युद्ध करने के लिए वीर भद्र और विष्णु के बीच में युद्ध प्रारंब हो गया और देखते देखते कुछ समय तक भगवान विष्णु युद्ध करते रहे और फिर प्रजापती दक्ष से कहा कि हे दक्ष, मैंने अपना वचन पुर्ण किया और इसलिए अब मैं यहां से जा रहा हूँ भगवान के इस विरभद्र रूप को भगवान शिव के इस विरभद्र रूप को कोटी-कोटी प्रणाम करकर प्रजापती दक्ष को छोड़ भगवान विश्णु वहां से अंतरधान हो गए और अपने वैकुंठ में चले गए प्रजापती दक्ष बिलकुल अकेला पड़ गया विर्भद्र ने प्रजापती दक्ष को दोड़ाया और जैसे ही दोड़ाया तो प्रजापती दक्ष युद्ध भूमी को छोड़कर यगशाला की और भादा यगशाला में प्रवेश कर गया और पीछे से वीर्भद्र ने दोड़ाते हुए उसके उपर अपने तरशूल से वार किया और जैसे ही तरशूल से वार किया उस तरशूल का वार सीधा वीर्भद्र प्रजापती दक्ष की गरदन पर हुई और प्रजापती दक्ष का जो सिर था वो धर से कट कर अलग हो गया और जाकर गिर गया हवन कुंड की अगनी में जाकर गिर गया और उसका सर भशम हो गया प्रजापती दक्ष का वद हो गया लेकिन जैसे ही प्रजापती दक्ष का वद हुआ वीरभद्र का मन शांत हो गया और शांत होकर वीरभद्र भगवान शिव के पास पहुंचे भगवा शिव को सारी खबर सुनाई भगवान शिव भी प्रसन्न हो गए दिव्विस रेजन के इस चैनल पर भारतिय दर्शन शास्त्र योग अध्यात्म और आयुर्वेट जैसे मानव कल्यानकारे विश्यों पर चर्चा होती है अता इस चैनल को सब्सक्राइब शेयर और लाइक करक इसे आगे बढ़ाने में सयोग करें बैल आइकन टच करके हमारे आगे आने वाली वीडियो की जानकारी नोटिफिकेशन्स में प्राप्त करें और कमेंट करके आप इन विश्यों पर अपने प्रश्ण भी पूच सकते हैं धन्यवाद